सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel Samrat medical knowledge को और साथ में दबाएं बेल आइकन को हमारे सभी वीडियो देखने के लिए। नमस्कार, आज हम लोग जानेंगे faromex xt tablet के बारे में। इसका composition ferrous ascorbate and folic acid है। इसके प्रत्येक टैबलेट में ferrous ascorbate 100 एम जी तथा folicacid 1.5 एम जी पाया जाता है। यानी अगर हम लोग एक टैबलेट खाएंगे तो हमारे शरीर में ferrous ascorbate 100 एम जी तथा folicacid 1.5 एम जी जाएगा। इस टैबलेट को Max Life Care L L P द्वारा बनाया जाता है, जो एक सौ चालीस रुपये के कीमत पर दस टैबलेट के स्ट्रिप में किसी भी मेडिकल स्टोर पर इजीली मिल जाता है। इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे faromex xt tablet का उपयोग कब किया जाता है, इस टैबलेट का उपयोग करने के बाद क्या-क्या दुष्प्रभाव हो सकता है। इन सारी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, faromex xt tablet बहुत ही अच्छा एंटी एनीमिक मेडिसिन है। इसका उपयोग दुबले पतले कमज़ोर पेशेंट में किया जाता है, जो अपने खान पान से उचित मात्रा में पोषक तत्व नहीं ले पाता हो, या वैसे पेशेंट जिसे कमजोरी के कारण चक्कर आता हो, पेशेंट एकाएक खड़ा होने पर उसके आंखों के सामने अंधेरा छा जाता हो, घुमरी लग जाता है तथा गिर जाने जैसी समस्या आता है, तब डॉक्टर द्वारा इस टेबलेट को प्रिस्क्राइब किया जाता है। दोस्तों, इसमें जो ferrous ascorbate मिला हुआ है यह आयरन का कृत्रिम रूप है, जो हमारे शरीर में खून के स्तर को बढ़ाता है तथा हीमोग्लोबिन के उत्पादन के लिए भी आवश्यक है। folicacid, जिसे विटामिन बी नाइन के नाम से जाना जाता है, यह हमारे शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं को बढ़ने में मदद करता है। दोस्तों, किसी प्रकार के ऑपरेशन के कारण पेशेंट को काफ़ी ब्लड जाता है। इस तरह के ब्लड के कमी को ब्लड के कमी के कारण आई कमजोरी को ठीक करने के लिए भी faromex xt tablet का उपयोग किया जाता है। महिलाओं में अत्यधिक मासिक स्राव के कारण उसका शरीर काफ़ी कमज़ोर हो जाता है, जिससे औरतों को हाथ पैर में जलन होता है, चक्कर आने लगता है, ब्लड के कमी के कारण उसका शरीर कांपने लगता है, तब भी डॉक्टर द्वारा faromex xt tablet को प्रिस्क्राइब किया जाता है। प्रेगनेंसी में खून की कमी को दूर करने के लिए भी faromex xt tablet का उपयोग करवाया जाता है। faromex xt tablet में जो folicacid मिला हुआ है। इसके उपयोग से गर्भ में पल रहे बच्चे के अच्छी स्वास्थ्य के साथ साथ जन्म दोष से भी बचाव होता है। folicacid का उपयोग प्रेगनेंसी कंसीव करने से पहले भी दंपतियों को करवाया जाता है, क्योंकि शरीर में folicacid के प्रचुर मात्रा में पाए जाने से प्रेगनेंसी कंसीव करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। पाइल्स होने पर जब एनस के अंदर और बाहर वाले हिस्सों में सूजन हो जाता है, जिस वजह से पाखाना करते समय जोर लगाने पर काफ़ी ब्लड निकल जाता है। ऐसा प्रत्येक दिन होने पर व्यक्ति कमज़ोर हो जाता है। इस तरह के कमज़ोरी को ठीक करने के लिए भी फेरो, faromex xt tablet का उपयोग किया जाता है। अब जानेंगे इस टैबलेट के डोजेज के बारे में, इस टैबलेट को कैसे लेना चाहिए। तो दोस्तों, एक वयस्क व्यक्ति और तेरह से चौदह वर्ष से ऊपर के उम्र वाले को एक टैबलेट प्रतिदिन दिया जाता है। अब जानेंगे faromex xt tablet के उपयोग करने के बाद क्या-क्या दुष्प्रभाव हो सकता है, इनके side effects के बारे में। तो दोस्तों, इस टैबलेट को लेने के बाद जी मिचलाना, उल्टी होना तथा स्टूल यानी पाखाना का कलर ब्लैक हो जाना इनके कुछ साधारण side effects हैं। दोस्तों, आशा करता हूँ faromex xt tablet के बारे में दिया गया जानकारी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। faromex xt tablet के बारे में और किसी भी तरह की जानकारी के लिए कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए तथा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।